Hi friends, Namaskar आज हम बात करेंगे कि आप जिन्दिगी में हमेजा खुद किसे रहें कुछ इसी बाते हैं, कुछ इसी आदते हैं जो आज मैं आपके बताँगा ऐसे आदता से अगर आप दूरी बना ले तो आप जिन्दिगी में हमेजा खुद खुद रहेंगे कभी आप तुकी नहीं रहेंगे तो कुछ ऐसी बाते हैं मैं आज आपके लिए शेयर करता हूँ नमबर वन हर काम में हाँ करना अगर आपकी ये आदत है कि हर काम में आप हाँ करते हो तो ये आपको मुसिबत में डाल सकती है दोस्तों हमेसा हर काम में हाँ नहीं बोले कभी कभी ना कहने के भी आदत डाले हम जानते हैं कि हाँ बोलना हर काम में हाँ करना बहुत ही अच्छी आदत होती है आप लोगों को बीच में अच्छे पुपलर होते हैं लोग आपकी तारीफ भी करते हैं और फिर आपको नुकसान आपको होता है आप की ही image डाउन होती है इसलिए कभी भी ऐसे काम में हाँ न करें जो आपके possible न हो जो आपके वस्में न हो हमेशा ना करने के भी कभी कभी आगे डालें आप politely request भी कर सकते कि ये काम मेरे से नहीं हो सकता है बस वह क्या होगा? ज्यादा जैसा एक बार नारज होगा लेकिन फिर आगेशा तो आपसे नारज नहीं होगा इसलिए हमेशा हाँ करने की आदद नहीं रखे अगर आपने कोई काम के हाँ कर लियो और वह काम नहीं हुआ तो वह आद भी और आपसे ज़्यादा नाराज हो पसरते अगर एक बार आपने उससे ना कर दिया तो वह इतना नाराज नहीं होगा लेकिन जब आपने हाँ बरली किसी काम की और फिर वो काम आपसे नहीं हो पाया तो वह आपसे ज़्यादा नाराज हो इसलिए हमेशा जो आपसे possible हो जो आपसे संबव हो सके उसी काम की हाँ करें second, परिवर्तन से डरना हर इंसान के जीवने परिवर्तन आते हैं हमेशा जब भी कोई जीवने परिवर्तन आये तो आप डेरे नहीं आप हमेशा आगे बरते रहें बहुत से इंसान के जीवन में business बदलने पड़ते हैं, बहुत से इंसान के जीवन में नोकरी बदलने पड़ते हैं, बहुत से जीवन के इंसान में किराये रहते हैं, home बदलने पड़ते हैं, जगे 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 जाना पड़ता है, तो ऐसे चोटे चोटे परिवर्तन इंसान के जाहिए स्वस्ष्टी का नियम में परिवर्तन आते रहते हैं नहीं और उर जी में आगे पढ़ते रहे थर्ड भूत काल में जीना वो सारे लोग क्या करते हैं कि भूत काल में जीते अरे यार मैंने बविश में वो कर दिया अरे यार मैं वो नहीं करता था आज में कहा जाता अरे यार अगर पाश्ट में मुझे वो गलती नहीं होती तो मैं सबसे आगे होता अरे यार जो चीज बीच चुकी उसको आप जाने दें क्या बिता हुआ कल आप खरी सकते हैं अरे बिता हुआ कल कितना ही करोड़ पत्री इंसान है वो भी नहीं खरी सकता और नहीं उस वक्त को बदल सकता है अपने पर्जेंट में जिये और आने वाले पविश्य के बारे में बात करें आने वाले समय के बारे में बात करें ऐसे समय के बारे में कभी ने बात करें जिसको आप न बदल सकते हैं न उस समय के पास जा सकते हैं क्योंकि जो बीट गया, यह एक सेकंड भी अगर आपके जिए से निकल गया तो उस सेकंड में वासि आप कभी नी चासकते तो एसे समय के बारे में क्या सोचने हैं. हाँ, उस बीते हूए ब से आप सीख जरूर ले सकते हैं बार बार उस बिते हुपल को याद न करें, उससे हमेशा आपका ही नुकसान होगा, आप ही चिंता में गीरे रहेंगे, इसलिए हमेशा बूत काल में कभी न चाहिए हमेशा परजेंट और आने वाले पविश के बारे में चर्चाय करें और अच्छी योजनाई बनाएं सबी को खुश रखने की वह से, बहुत से इंसान की आदद होती है, बहुत से लोगों काती है कि सब को खुश रखने है, कभी भी ध्यान रखना हूँ, वो कोसिस करता है कि मैं ओपिस में खुश रखू, अपने परिवार में लोगों खुश रखू, समाज में खुश रखू, ह आपको पता है कि भगवान राम भी मरियाता पुरसतव हुए थे इस दुनिया में इस तर्थी पर अवतार लिया था लेकिन उन्हों ने भी वो भी सब को खुस ने रख सके तो आप देख लोगी आप भगवान राम से तो बड़े नहीं है इसलिए आप कभी यह कोशिस ने करे कि मैं सब को खुस रखूँगा कोई ने कोई तो आप से नाराज जरूर होगा इसलिए आप उसन की चिंता न करें आप अपने लक्ष के तरफ बढ़ते रहे और आप अपने जिन्दी जीते रहे जितना हो सके आप अच्छा करने की कोशिस करें जितना हो सके अपने से हो सके उतना किसी इंसान की अच्छा करने की कोशिज करें, उसका बला करने की कोशिज करें, लेकिन आप ये न करें कि यार कि वो मुझसे नाराज है, वो मुझसे नाराज है, ये दुनिया है, कोई न कोई तो आप से नाराज होगा ही इस दुनिया है, जब आप सपलता की सीडिये च कि मेरो को आगे बटना है सुक दुख इंसां के जिवन में आते हैं जब आप दुखी होंगे तो नेचुरली आपके दिमागे नेगेटिव बाते आएंगी आप दुखी होंगे लेकिन फिर वापिस एक पल अपने आपको एक सकरात्मक्त ताकि तरफ लाना है हमेसा पॉजिट आपको पसंद आए लाइक करें शेर करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्क्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें